अरे आज मैं कटे आ गई, इतनी बिजली चमक रही है। ये झालावाड़ तो कौन है? महीना कौन सा चाल रो? जून का महीना चाल रो। जून के महीने में इतने थंडर स्टॉर्म, इतनी बिजली कड़े पड़ो। ये पड़े हैं मरुस्थल में। मरुस्थल में कौन से जिलों में? bikaner के अंदर साल में 18 दिन इतनी तगड़ी बिजली पड़ो, थंडर स्टॉर्म, खूब ठंड जैसा मौसम हो जो। तो क्या इसका कोई इलाज कौन है कि आपा इसने रोक सका? इसका इलाज है। bikaner के लोग बड़े मस्त हैं पर दिमाग भी खूब है, उन्होंने इलाज काट रखे हो। क्या इलाज है इसका? इसका इलाज है, bikaner में तो नहर काट दी। के नाम रखे नहर का? नहर का नाम रखे इंदिरा गांधी कैनाल। तो जो ये पहला साल में 18 दिन पड़े करे थे ना, अब थोड़े थोड़े कम हो गए। और अब मैंने लगे तुम सब मैंने को नहीं भूले होंगे, फिर भी हमारे साथ खूब सारे नए सा बाई सा जुड़े होंगे। तो आप सबको मेरी खंबा गनी गनी मेरे बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊँ हूँ। मैंने आरएएस का पेपर 2 बार पास करो, प्रीलिम्स और मेंस का। ये सारा अनुभव आप सबके लिए है। इसका उपयोग कहाँ पे करोगे, कठे पढ़ाई करोगे अपनी सारी, तो Unacademy प्लस से जुड़ दो। आरएएस, एसीएफ, पटवारी या RPSC के किसी भी पेपर की हम सबने तैयारी करनी हो, Unacademy प्लस पे आयो और 10% discount खातर ये मेरा रेफरल कोड है तरुणा लाइव, इसको सारे यूज़ करो और मज़े करो। तो आज आप बातें करने वाले हैं bikaner की। bikaner जो है, bikaner के बारे में बड़ी कहावत है, एक ताने में बसा दिया bikaner. इसका मतलब क्या होया, bikaner बड़ा तोली तोली बस गयो। क्यों कर बस गयो, इसके पीछे एक कहानी है। ये राव बीका ने बसा दियो। राव जोधा का खूब दरबार लगो, वहां पे राव बीका गए, अपने चाचा के कान में कुसर फुसर कुसर फुसर करन लगे। राव जोधा ने पूछो, तुम के कुसर फुसर करन लाग रहे हो, के तुमने बड़ा शहर बसाओगे के नया कोई? अरे राव बीका बोले, आपकी कृपा हुई तो शहर भी बसा देंगे। तो इन्होंने एक जगह का बेरो पट्यो कहीं पे कि अठे जो है यहाँ के लोग सरदार जो है थोड़े कमज़ोर पड़ रहे हैं और आपा इस जगह पे एक शहर बसा सको। तो राव बीका ने दिमाग लगायो। तो अपन यो तो समझ में आ गया bikaner में बीका कठो तो आया, बीका तो आया राव बीका के नाम सो। तो नेर का की मतलब होया उठे, ये शहर बसान वास्ते राव बीका की खूब घनी मदद करी किसने, एक गडरिये ने। और गडरिया ने आपा सारे राजस्थानी में के कमा, नेर कमा। तो इस तरियों हमारे bikaner का नाम पड़ियो bikaner. अब जब शहर बसान जान लगे bikaner का, तो आपा सारे राव जोधा का तो आशीर्वाद लियो राव बीका ने, भगवान का भी आशीर्वाद लेवे। तो राव बीका ने किसका आशीर्वाद लिया? bikaner के अंदर देशनोक में बहुत प्रसिद्ध माता है करणी माता। तो राव बीका ने करणी माता का आशीर्वाद लियो, करणी माता ने आशीर्वाद दियो खूब घणो चोखो, तो bikaner बस गयो। और bikaner के बारे में बड़ी फेमस कहावत है पंद्रह सौ पैंतालीस सूद वैशाख सुमेर थावर बीज थर पियो बीका bikaner, यानी कि bikaner बण्यो 1545 में वैशाख में शुक्ल पक्ष के महीनों में। थोड़ा सा करणी माता के बारे में जानना चाहिए, बड़े घनी चोखी मजे की बात है। करणी माता के मंदिर में जब भी जाओगे ताने खूब सारे चूहे मिलेंगे, तो इन चूहा ते डरन की जरूरत को नहीं, ये सारे अपने करणी माता के बच्चे हैं, करणी माता के काबे हैं। चारण जाति के जो लोग हैं वे उन्होंने अपना पूर्वज मानो। यहाँ पे जब भी जाओ, मान लो थारे ऊपर कोई चूहा चढ़ गयो तो अपने आप ने सोचियो माता की खूब घनी कृपा हमारे ऊपर हो रही है, और जे सफेद चूहा चढ़ गयो तो सोने पे सुहागा हो गया, खूब ही घनी कृपा हो रही है। पर यहाँ पे जान वास्ते करणी माता के मंदिर में एक सावधानी भी रखियो, कोई भी चूहा तारे पाँव तले ना आना चाहिए। कोई भी चूहा तारे पाँव तले आके मर गयो तो तुमने उसके बदले चांदी का या सोने का चूहा वहां पे चढ़ाना पड़े, ठीक है। तो करणी माता के जब भी मौका मिले देशनुक जाना ना भूलियो। उस तो बाद अरे एक अठे आ गए आपस सारे, ये तो मरुस्थल है, bikaner में थार मरुस्थल भी तो है। थार मरुस्थल में जायो और कैमल सफारी ना करो, ऊंट की सफारी ना करो, ऐसा को नहीं हो सके। bikaner में अपने आवाज सुन रहे हो, घनी चोखी लाग रही है ना, इतनी मस्त है, थाने घणो ही मजो आ जाओ। ऊंट की सफारी करे बिना तारा काम को नहीं चलियो, ऊंट की सफारी करियो। ऊंट के है हमारा राज्य पशु, स्टेट एनिमल होवे है। तो की कोई मेला भी लगो bikaner में ऊंट पे? हाँ, पूरे साल भर में एक कैमल फेस्टिवल, ऊंट महोत्सव होवे, जहाँ पे ऊँटा की खरीद बेच, ऊँटा के डांस, देखो किसे सुतरे नाच होने लग रहे हो, देखा लग रहे हो ना, ऊँटा के नाच होने लग रहे। तारा भी मन कर रहा होगा थोड़ा बहुत नाचन का, कुछ कुछ करन का, है ना। एक और bikaner के लोग बड़े मस्त, जठे दिख जो कुछ ना कुछ कलाकारी करे लेवे। ऊँटा के ऊपर उस्तादों ने कलाकारी करी, देख लो कितना सुतरा ऊँट बना दियो, यो कितना फूटरो लाग रहो है, सारा भांड दियो इसके ऊपर, ऊँट के जो बाल है उसी ते कलाकारी कर दी। तो इसने आपा के कमा, इसने आपा उस्ता कला कमा। उस्ता कला काहे वास्ते कमा, के कारण है इसका उस्ता नाम पड़ गयो? इसका नाम इस करके पड़ गया, ये जो कलाकारी करे ना उस्ताद करे, ये बाहर से आयो bikaner में और इन्होंने यो कलाकारी शुरू करी, जाए वास्ते आपा इसने के कमा, उस्ता कला कमा। उस्ता कला के ऊटा ऊटा पे होवे और कठे ना होवे, ऐसा को नहीं। उस्ता कला तो राजाओं के बड़े बड़े महल बर्तना में ना जाने कठे कठे नकाशियां इसकी उतरन लागी बात में। देखो किसे सुतरी सुतरी इसकी फुटरी फुटरी उस्ता कला की पड़ रही है, और इतनी फेमस हो गई है, इतनी फेमस हो गई कि विश्व स्तर पे चली गई। और कौन सी कला होवे bikaner में, घनी सुथरी कला होवे, देखोगे तो आंखें चुंधिया जाएंगे। अरे ये कला के बीच में कहाँ आ गए? तो गाना वाना चल रहा है, डांस वांस हो रहा है, लगे शादी वादी हो रही है। अच्छा, ये ओलंपिक सावा चल रहा है, ऊंट के फेस्टिवल के साथ साथ अठे शादियों का एक मेला भी लगे, जहां पे एक ही दिन में एक ही दिन में सौ सौ शादियां हो जाए। मेरी आवाज आ रही है ना सबको? सौ सौ शादियां हो जाए। इसने आपा बोले ओलंपिक सावा, यानी कि शादियों का ओलंपिक। इसने शादियों का ओलंपिक क्यों कहे? यो भी चार साल में एक बार लगे। तो आपका जिसका भी जी करे शादी करने का, bikaner में आप सारे जा सको, bikaner में जा सको। जाओगे ना, ओलंपिक सावा बोला मैंने, मैंने लगे सबको सुन गया होगा, शादियों का ओलंपिक चार साल में एक बार लगे। और क्या कलाकारी करे bikaner के लोग, मान लो गणगौर होयो, कोई महोत्सव होयो, कुछ भी होयो, शादी ब्याह हो गया, दीवारा अपने घरा की मांडनी शुरू कर दे, दीवारा घरा की मांडनी शुरू कर दे। उसने आपा सारे के कमा मथरना कला, मथेरना कला, देख रहे हो किसी सूटरी बांध रखी है ऐसी, इसी सूत्री मथेरना, दीवारों के ऊपर कहीं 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 बांधनी शुरू कर दे। तो मथेरना कला, उस्ता कला हमारे bikaner की शान है, शान है, आन बान और शान है। इस तो बाद और क्या है, यो क्या हो रहे हो रहे शादी के बाद उरे तो सारे मैंने लगे रंग बिरंगे पाटा के ऊपर बैठे हैं, कुछ बतलान लाग रहे हो, कुछ बतलान लाग रहे हो। तो यो कठे और कोनी भावे तुमने पाटा कल्चर जो है, पाटा संस्कृति अपने bikaner की संस्कृति है। अठे लोग आवे बैठे गली नुक्कड़ मोहल्ले कठे चले जाओ, तुमने रंग बिरंगे तखत पाजोगे और अठे लोग बैठे अपने घर की बाहर की बतलावेंगे, राजनीति की बतला लेंगे, जो भी आसपास चल रहा हो सारी बातें कर लेंगे। तो ये सारी पाटा संस्कृति। तो bikaner सुतरो लागो कि ना लागो, लिखना जरूर है, लिखना जरूर है। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना जरूर है, ठोक दो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को वायरल कर दो। bikaner में पड़ा राव बीका ने बसायो, इंदिरा गांधी कैनाल अठे पड़े है, उस्ता कला, मथेरना कला, शादियों का ओलंपिक, खूब घनी घनी चीजा। तो क्या अठे इतना ही है bikaner? bikaner खूब घणो है। तो मैंने दूसरा वीडियो लाना ही पड़ो। तुम सारे चाहो मैं दूसरा वीडियो लाऊं और किस किस पे वीडियो लाऊं, तारे घने चोखे घने चोखे कमेंट तुम सारे लिखन लग रहे, तुम सबका घना घना आभार। ऐसा मजा आ रहा है तेरे को बहुत ज़्यादा। तो घंटी बजा दो, लाइक सब्सक्राइब शेयर ठोक दो। और जे पढ़ना चाहो, मेरे से कोई बात करना चाहो तो हमारा फेसबुक पेज है आर ए एस क्रैकर, अठे मारे ते जुड़ जो, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे पूछ लो। और जे पढ़ना भी है, rajasthan पेपर तो निकालने हैं ना, आप सारे घर वाले बोलने लग जाएंगे पढ़ते पढ़ते लिखते को नहीं के, तो डेली साढ़े सात बजे मैं क्लास लूँ, आज ही डेली साढ़े सात बजे मैं थारी क्लास लूँ, तो मेरे साथ जुड़ जाओ। तो तम सबने मेरी घनी घनी राम राम।